Violence, violence, violence. I don't like it. I avoid, but violence likes me. I can't avoid.
Yes, so hello everyone, Hitesh here, and today we're gonna talk about your really most awaited movie called K.G.F Chapter 2, जिसका आप सभी को जितना बेसब्री से इंतज़ार था उससे कई ज़्यादा मुझे इसे लाने का इंतज़ार था। जस्ट बिकॉज इसका अभी तक सिर्फ हॉल प्रिंट ही अवेलेबल था और जैसे ही मुझे इसका टेन एटी प्रिंट मिला तो सोचा क्यों ना इस बेहतरीन मूवी को आप लोगों के लिए लेकर आऊं। लेकिन न्यू मूवीज को एक्सप्लेन करने के पीछे एक बहुत बड़ा रीजन होता है उन्हें वीडियो क्लिप्स में आपके सामने न रखने का। रीजन नंबर वन, मूवी के कॉपीराइट ओनर्स उसे या तो ब्लॉक कर देते हैं या फिर कॉपीराइट क्लेम देते हैं और या फिर सबसे बड़ी चीज कॉपीराइट स्ट्राइक दे देते हैं, जैसा मेरे साथ Spiderman No Way Home, Doctor Strange, Madness of Multiverse, R R R और साथ ही जैक स्नाइडर जस्टिस लीग में हुआ था। इसलिए ऑलवेज मैं कोशिश करता था कि हॉल प्रिंट को आपके सामने न लेकर आऊं, मगर आपके दिखते प्यार और बहुत सारे कमेंट्स ने एक क्रिएटर को मजबूर किया एक ऐसी क्लासिफाइड मूवी को आपके सामने लाने के लिए जिसके पीछे जुड़ी है एक माँ की ममता, लोगों का विश्वास और एक अटूट बंधन प्यार का। और आगे बढ़ने से पहले दो बातें और क्लियर कर देता हूँ। अगर मेरे मेन चैनल हितेश नागर से ये मूवी उड़ जाती है तो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरे दो तीन ऐसे चैनल्स का लिंक दूंगा जहां पर भी मैं इस वीडियो को अपलोड करूंगा, तो अगर इस चैनल से उड़ जाती है तो उस पर जाकर जरूर चेकआउट कीजिएगा। और दूसरी बात, अगर आप लोगों ने मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं कर रखा है तो वहां प्लीज फॉलो कर लीजिएगा, क्योंकि इस वक्त तक सिर्फ थ्री के फॉलोअर्स हैं यार, जिसे कि अभी तक साठ सत्तर के फॉलोअर्स तक पहुंच जाना चाहिए था। मेरे इंस्टाग्राम की प्रोफाइल का लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। So now without wasting time चलिए आते हैं इस कहानी की मेन स्टोरी लाइन की तरफ, जिसकी शुरुआत में हमें दो हज़ार अठारह का प्रेजेंट टाइम दिखाया जाता है और साथ ही ये बताया जाता है कि आनंद एंगल की, जिन्होंने एल्डोराडो नाम की किताब बनाई थी जिसके अंदर K.G.F यानी कि कोलार गोल्ड फील्ड के बारे में सब कुछ लिखा था। और साथ ही ये कहानी एक न्यूज चैनल पर मिस हेगड़े को सुनाई थी। अचानक उन्हें ब्रेन हेमरेज हो जाता है और वो मरने की कगार तक पहुंच जाते हैं, जिसके बाद वो न्यूज चैनल और साथ ही वहां के लोग उन्हें देखने के लिए हॉस्पिटल में आते हैं। वहां पर उनकी मुलाकात उनके बेटे विजेंद्र एंगल की से होती है, जिसे प्ले कर रहे हैं none other than Prakash Jha. News reporters के पूछताछ करने पर विजेंद्र जी ये बताते हैं कि उनके पिता ने एल्डोराडो की सिर्फ आधी कहानी ही बताई थी, इसका चैप्टर टू अभी बाकी है। और क्योंकि अब गवर्नमेंट ने उस बुक की सारी कॉपीज को जला दिया था, साथ ही न्यूज चैनल वालों के पास में जो किताब थी वो भी आधी से ज्यादा जली हुई थी, इसलिए उन सभी के लिए बाकी की कहानी जानना करीब नामुमकिन सा लग रहा था। इसीलिए विजेंद्र एंगल की उन सभी को एल्डोराडो की बची हुई कहानी सुनाने का फैसला करता है, क्योंकि उसके पिता आनंद एंगल की ने उस किताब के पीछे अपनी पूरी जिंदगी दाव पर लगा दी थी और वो नहीं चाहते थे कि उनकी ये कहानी अधूरी रह जाए, इसीलिए उनके आखिरी समय में ये जिम्मेदारी अपने सर पर ली। मगर प्रॉब्लमेटिक बात ये थी कि उन्हें भी ये कहानी पूरी तरीके से याद नहीं थी, इसलिए वो बाकी सभी न्यूज चैनल वालों को अपने साथ लेकर अपने ही पिता की लाइब्रेरी में पहुंचते हैं और काफी तलाश करने के बाद में उन्हें उस बुक का चैप्टर टू मिलता है और इसी के साथ इस मूवी की एक्चुअल स्टोरी स्टार्ट होती है, जहां पर हम व्यूअर्स को ये पता चलता है कि K.G.F में जब रॉकी ने गरुड़ा को मारा तब वहां के करीब बीस हजार से ज्यादा लोग रॉकी के साथ मिल गए, क्योंकि वो पहले ही उन सभी का दिल जीत चुका था और एक तरीके से आज उनका मसीहा बनकर उनके सामने खड़ा था। इसीलिए उन लोगों ने वहां पर मौजूद सभी गार्ड्स को मार दिया और उसे अपना नया सुल्तान बना दिया। दूसरी तरफ K.G.F के पार्टनर्स को सिर्फ यही बात पता चली थी कि गरुड़ा जान से मारा गया है और उन्हें यह लग रहा था कि अब गरुड़ा के बाद उसका छोटा भाई विराट K.G.F का नया सुल्तान बनेगा। इसलिए अगले दिन एंड्रयू, राजेंद्र देसाई, गुरु पांड्यन और कमल सभी पार्टनर्स मिलकर विराट का राज्याभिषेक देखने के लिए आते हैं, जहां पर एंट्री होती है इस कहानी के lead character none other than Rocky की, जहां पर काफी सारे ढोल ताशों के बीच में उड़ता हेलीकॉप्टर उस प्लेस पर लैंड करता है और निकल कर आता है रॉकी। वेल, ये सब देखकर उनके पैरों तले जमीन खिसक जाती है, क्योंकि उन्हें तो ये लग रहा था कि K.G.F का आने वाला नया किंग विराट होगा, मगर अपने सामने रॉकी को देखकर वो सभी परेशान हो जाते हैं, क्योंकि विराट को तो रॉकी ने पहले ही मार डाला था ताकि वो उसके खिलाफ कभी आवाज ना उठा सके। अब क्योंकि यहाँ पर रॉकी उन सभी का बॉस बना बैठा था, तो इस वजह से कमल को काफी ज्यादा गुस्सा आता है और वो उसे खरी खोटी सुनाता है और कहता है कि क्या रोड का कोई भी चलकर आकर हमारा बॉस बन जाएगा? अगर तुझे याद नहीं तो तुझे सड़क से उठाकर लाए थे हम, क्या औकात थी तेरी। और अब तो रॉकी ने जबरदस्ती राजेंद्र देसाई की बेटी यानी कि रियाना को वहां पर बुलवा लिया था। इस वजह से कमल का गुस्सा तो सातवें आसमान पर था और वो उसके खिलाफ नारेबाजी करने लगता है, उसे गालियां देने लगता है, मगर इतने में ही रॉकी की बंदूक चल जाती है और बेचारा कमल वहीं पर धाराशायी। मीनवाइल सीन शिफ्ट होता है K.G.F में, जहां पर अब रॉकी के बॉस बन जाने की वजह से वहां के लोग उससे काफी खुश थे, क्योंकि वो उन्हें जरूरी चीजें जैसे कि रोटी, कपड़ा, मकान और दवाई सब कुछ प्रोवाइड करवा रहा था। और अब रॉकी ने वहां पर पुराने गार्ड्स को हटवा कर वहीं के कुछ दमदार लोगों को न्यू गार्ड्स की पोजीशन दे दी थी। लेकिन यहाँ पर एक छोटी सी दिक्कत थी कि उनमें से किसी को भी गन चलाना प्रॉपरली नहीं आता था, इसीलिए रॉकी ने गरुड़ा के पुराने कमांडर वानरम को अभी तक जिंदा रखा था ताकि वो उसकी मदद से नए गार्ड्स को ट्रेन कर सके। वेल, पहले तो वानरम रॉकी के खिलाफ था, मगर बाद में जब उसी की जान पर बन आती है तो वो रॉकी का साथ देने के लिए तैयार हो जाता है, जहां पर वो सभी नए लड़कों को बंदूक पकड़ना और उसे चलाना दोनों ही ठीक तरीके से सिखाना चालू कर देता है और साथ ही वहां की सिक्योरिटी का जिम्मा भी अब खुद ही उठाता है। इसके बाद अगेन रॉकी अपने सभी पार्टनर्स को इकट्ठा करके उन्हें ये बताता है कि K.G.F में सिर्फ एक ही गोल्ड माइन नहीं है, आठ और मौजूद हैं, यानी कि टोटल नौ गोल्ड माइंस, जिन्हें सूर्यवर्धन और गरुड़ा ने अब तक बंद रखा था, क्योंकि वो एक एक करके उन सभी गोल्ड माइन से धीरे धीरे करके सोना निकालना चाहते थे और सालों साल इस काम को चलाना चाहते थे।
मगर मैंने सिर्फ दो सालों में वहां से सारा सोना निकालने की प्लानिंग लगाई है। और यही रीजन था कि वो वहां के वर्कर्स के साथ मिलकर खुद भी दिन रात उन्हीं के साथ काम करता था और अब धीरे धीरे करके उसने अपने बिजनेस को काफी बड़ा बना लिया था। वहीं सीन शिफ्ट होता है इस कहानी के लीड विलन संजय दत्त यानी कि अधीरा पर, जिसके बारे में ये बातें थी कि वो मर चुका है, मगर वो तो सिर्फ सही वक्त का इंतजार कर रहा था, क्योंकि अधीरा को ये पता चल चुका था कि गरुड़ा अब उसके रास्ते से हट चुका है और अब पूरी गोल्ड माइंस पर किसी एक नए आदमी का हाथ है। इस बात को तो अधीरा बिल्कुल सहन नहीं कर पाता और निकल पड़ता है उस नए शख्स को खत्म करने के लिए, जहां पर सीन शिफ्ट होता है K.G.F के आउटपोस्ट पर और उस वक्त हमला करता है जिस वक्त सिक्योरिटी कम होती है। हालांकि एक लड़का उसे रोकने की काफी कोशिश करता है और बताता है कि रॉकी तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ेगा, मगर अधीरा के सामने कौन ही टिक सकता था और अधीरा उसे वहीं पर जान से मार डालता है। मीनवाइल सीन शिफ्ट होता है K.G.F के बाकी के पार्टनर्स पर, जहां पर एंड्रयूज राजेंद्र देसाई और बाकी लोगों को कहता है कि हमें हमारे रास्ते से रॉकी को हटाना होगा, मगर ऐसा करने के लिए उसे K.G.F से बाहर लाना पड़ेगा और बाहर वो तभी आ सकता है जब रीना बाहर आएगी और रीना को बाहर लाने के लिए किसी एक इम्पॉर्टेंट न्यूज का उस तक पहुंचना जरूरी है और इसीलिए जान पूछकर एंड्रयूज राजेंद्र देसाई को वहीं पर खत्म कर देता है। और जब ये बात रीना तक पहुंचती है तो रीना अपने पिता के जान से मरने की खबर को सुनते ही उनके पास भागते हुए जाती है, मगर रीना तो रॉकी की कमजोरी थी, इसलिए रॉकी भी उसकी जान बचाने के लिए और कहीं उस पर कोई हमला ना कर दे इसलिए उसके पीछे पीछे जाता है। रीना अपनी तेज कार से काफी आगे तक पहुंच चुकी थी, मगर तभी सामने उसे कुछ गुंडे दिखाई पड़ते हैं, मगर इस वक्त तक रॉकी भी अपनी तेज मस्टैंग के साथ में वहां पहुंच चुका था। वेल, ये सीन मुझे काफी हद तक फास्ट एंड फ्यूरियस जैसा लगा और अगर आप लोगों ने इस वक्त भी मेरी फास्ट एंड फ्यूरियस सीरीज को नहीं देखा तो उसका टोटल 11 मूवीज का प्लेलिस्ट का लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पर इन सभी के बीच में एक काफी बढ़िया कार चेजिंग सीन हमें दिखाया जाता है जिसमें रॉकी पर काफी दमदार गोलियां बरसाई जाती है, मगर उसकी बख्तरबंद मस्टैंग जिसका नंबर था 8055 लुकिंग लाइक बॉस उन सभी को धूल चटाते हुए आगे बढ़ रही थी। यहाँ पर बेसिकली ये सारे लोग इस वक्त अधीरा से मिल चुके थे और ये सभी रीना को चारा बनाकर रॉकी को अधीरा के पास ले आते हैं। फिर आता है यहाँ पर इस मूवी का one of the best fighting scene, जहाँ पर अकेला रॉकी उन सभी गुंडों की दमादम पेलम पिलाई कर देता है, मगर अब वो अधीरा के इलाके में आ चुका था और तब अधीरा उसे अपनी एक लॉन्ग स्नाइपर गन से गोली मार देता है, जिससे रॉकी वहीं घायल होकर गिर पड़ता है। मगर अधीरा उसे उस वक्त जान से नहीं मारता और कहता है कि वो उसे अभी अपनी पावर दिखाना चाहता है कि वो कितना दमदार है। उसका मकसद था K.G.F के लोगों को खौफ में डालना, क्योंकि वो लोग ही थे जो कि इस वक्त तक रॉकी की ताकत बने फिर रहे थे। अगर रॉकी का ही हौसला टूट जाएगा तो उन लोगों का भी मनोबल गिर जाएगा।
इसीलिए वो रॉकी को वहीं पर छोड़ देता है और K.G.F के बाहर ही डेरा डाल देता है और साथ ही किसी को भी K.G.F से अंदर या बाहर आने जाने नहीं देता। हालांकि ऐसा करने से K.G.F वाला बिजनेस रुक जाता है। यहाँ पर सीन शिफ्ट होता है मुंबई में शेट्टी पर, जो कि अपनी पावर बढ़ाने के लिए दुबई के शेख इनायत खलील से हाथ मिला लेता है और वो रॉकी के मुंबई में रहने वाले सभी साथियों को जान से मारकर पूरा मुंबई का समुद्र तट अपने नाम कर लेता है। यानी कि वहां के गोल्ड का सारा काम अब शेट्टी देखने वाला था। इसी दौरान पार्लियामेंट के कई सारे नेता आपस में मिलकर गुरु पांड्यन की सरकार गिराने की कोशिश करते हैं। ये गुरु पांड्यन ही था जिसकी वजह से इतने सालों से K.G.F पर किसी की नजर नहीं पड़ी थी, मगर अब चारों तरफ से K.G.F पर हमला हो रहा था, कोई भी जगह बाकी नहीं बची थी। दूसरी तरफ रॉकी की तबीयत भी काफी नासाज थी, मगर कुछ ही टाइम में जब वो अपने आप की हालत को थोड़ा बहुत सही कर लेता है तो काफी सारा पैसा और रीना को अपने साथ में लेकर हेलीकॉप्टर में से K.G.F से निकल जाता है। वेल, पहले तो लोगों को लगता है कि रॉकी हमारा साथ छोड़कर यहाँ से भाग रहा है, मगर रॉकी का तो कुछ और ही प्लान था, जिसके बाद वो पहुंचता है दुबई में और मुलाकात करता है उसी की अपोजिशन पार्टी यानी कि इनायत खलील से और उसके सामने एक बिजनेस प्रपोजल रखता है। वेल, पहले तो इनायत खलील बिजनेस के लिए इनकार करता है क्योंकि उसने अब शेट्टी के साथ हाथ मिला लिया था, मगर रॉकी ने दुबई जाने से पहले ही अपनी खुफिया आदमियों की मदद से शेट्टी को पूरी तरीके से मिट्टी में मिला देने की तैयारी कर ली थी और जब तक रॉकी दुबई पहुंचा था तब तक उसके लोगों ने शेट्टी को पूरा बर्बाद कर दिया था। और अब जब सारी बातें इनायत खलील के सामने क्लियर थी कि रॉकी ने पश्चिमी तट को अपने अंडर कर लिया है, तो वो उसके साथ डील करने के लिए तैयार हो जाता है, जिसके बदले रॉकी इनायत खलील से काफी सारी ए के फोर्टी सेवन गन्स खरीद लेता है, क्योंकि अब तक उनके पास सिर्फ वन बाय वन लोड करने वाली गन्स ही थी और अगर दुश्मन बड़ा होगा तो हथियार भी उन्हें मारने के लिए बड़े चाहिए। जिसके बाद इंडिया पहुंचने पर रॉकी अधीरा के सामने खड़ा होता है और अब अपनी नई गन्स की मदद से वो K.G.F के बाहर बैठे अधीरा के सारे लोगों को भून कर रख देता है। करीब दो दर्जन से ज्यादा ट्रक्स को लेकर रॉकी उसके सामने खड़ा था, जिसके अंदर सैकड़ों लोग ए के फोर्टी सेवन लेकर खड़े थे और एक काफी लंबी चलने वाली गोलीबारी के बाद में अधीरा के काफी सारे लोग मारे जाते हैं और फाइनली अधीरा भी उस गोलीबारी में घायल हो जाता है। और वहीं पर आता है इस मूवी का legendary dialogue, violence violence violence, I don't like it, I avoid, but violence likes me, I can't avoid it. अब यहाँ पर रॉकी अधीरा की जान बख्श देता है क्योंकि एक बार उसने भी रॉकी की जान बख्शी थी। फिर रॉकी मुंबई जाकर शेट्टी को अपने हाथों से मारता है और पार्लियामेंट के सभी नेताओं को धमकाकर गुरु पांड्यन की सरकार बचा लेता है। इन सभी के बीच यहाँ पर एक लव स्टोरी भी दिखाई जाती है, जहाँ पर अब रीना रॉकी के लिए और ज्यादा डेडिकेट हो जाती है और अब इन दोनों की ही दूरियां कहीं ना कहीं नजदीकियों में बढ़ती नजर आती है और अब फाइनली ये दोनों शादी कर लेते हैं। फिर 1978 से लेकर 1981 तक सिर्फ तीन सालों में रॉकी ने K.G.F का पूरा नक्शा बदल दिया। उसने वहां की आधी से ज्यादा जगह को एक मॉडर्न इंडस्ट्री में बदल दिया और बाकी जगह को एक खूबसूरत शहर बना दिया ताकि वहां पर रहने वाले लोगों को ज़रूरती सामान जैसे कि रोटी, कपड़ा, मकान और दवाइयाँ प्रॉपर टाइम और प्रॉपर वे में मिले। और साथ ही इन तीन सालों में उसने लगभग वहाँ का करीब सारा सोना निकाल लिया था। मगर फिर उसी साल गुरु पांडियन की सरकार गिर जाती है और उसकी जगह एक न्यू पीएम आती है, जिसका नाम था रेमिका सेन। और उन्हें जुर्म और गैर कानूनी बातों पर काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आता था। उनका मकसद था इस पूरे देश से ये दोनों ही चीज़ें शत प्रतिशत खत्म कर देना। वेल, उनके सीएम बनने से इस कहानी के एक और कैरेक्टर राघवन को काफ़ी खुशी होती है, क्योंकि वो कई सालों से K.G.F की इन्वेस्टिगेशन कर रहा था, मगर गुरु पांड्यन के होते ऐसा करना बहुत मुश्किल था। मगर रेमिका सेन के आ जाने के बाद में उसे पूरे अकॉर्ड मिल जाते हैं। जब भी वो उसके खिलाफ जाता तो कहीं ना कहीं गुरु पांड्यन के लोग उस पर अगेंस्ट हमला कर देते। मगर इस बार सारी सिचुएशन उसके अंडर कंट्रोल में थी, इसीलिए वो जाकर रमिका सेन से मिलता है और उन्हें बताता है कि वहां पर किस तरीके की इलीगल माइनिंग और रॉकी का एक अल्टीमेट किंगडम चल रहा है। इन सारी बातों को जान लेने के बाद तो रमिका सेन उसके साथ हाथ मिलाकर पूरे देश में रॉकी के जितने चल रहे कारखाने, उसके गोदाम और जितना भी इलीगल बिजनेस चल रहा था उन सभी पर छापे मारने के ऑर्डर्स पास करवा देती है। मगर रॉकी की खबरी पूरे देश में फैले हुए थे, इसीलिए सीबीआई के छापा मारने के बावजूद भी उन्हें कहीं पर कोई खबर या फिर कोई सबूत नहीं मिलते। मगर बैंगलोर में उन्हें एक गोदाम में एक छोटा सा सोने का बिस्किट मिल जाता है और यही सबूत काफी था रॉकी को पुलिस में पकड़वाने के लिए। वैसे तो ये कोई बहुत ज्यादा बड़ी प्रॉब्लम नहीं थी, मगर जब रॉकी को पता चला कि उसका एक सोने का बिस्किट गायब है तो वो उस गोल्ड बिस्किट को लेने के लिए उसी पुलिस स्टेशन पहुंच जाता है। वहां के पुलिस वालों को रवैया कुछ ठीक नहीं था, मगर रॉकी के खौफ को देखते हुए वो पुलिस वाला उसे वो बिस्किट दे देता है। मगर इस वक्त भी रॉकी का गुस्सा शांत नहीं हुआ था और उसने कुछ ही टाइम पहले कुछ गन्स खरीदी थी, जिसमें एक थी बड़ी माँ, जिसके चिल्लाने पर सब शांत हो जाया करते थे। और अब बारी थी उन सभी के सामने बड़ी माँ को लाने की। और फिर आता है इस मूवी का one of the legendary scene, जहां पर धड़ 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 करके रॉकी उस पूरे पुलिस स्टेशन को शमशान घाट में बदल देता है और उस जलती मशीन गन की नॉब से अपने सिगरेट जलाता है। That is called attitude. Well, ऐसा एटीट्यूड किस किस में है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। क्या पता आप ही में से कोई अगला रॉकी निकले। हालांकि उसके आतंक से हर कोई डर चुका था, मगर फिर भी कोई उसके खिलाफ नहीं जाना चाहता था, इसलिए ये बात न्यूज़ रिपोर्टर्स और देश के लोगों तक नहीं पहुंची। मगर इसी बीच आनंद इंगल की नाम का एक शख्स उसके खिलाफ हो जाता है और वो उसकी सच्चाई पूरे देश में लाना चाहता था, इसीलिए वो चुपके से K.G.F में घुस जाता है। जिसके बाद वहां के गार्ड्स तो काफी होशियार थे और वो उसे पकड़कर सीधा रॉकी के सामने ले आते हैं। मगर रॉकी आनंद इंगल की को मारने की बजाय उसके ईमानदारी और हिम्मत की प्रशंसा करता है और कहता है कि तुम जैसे हिम्मती लोग ही इस देश को चलाने का जिगरा रखते हैं, मांगो क्या मांगते हो। जिसके बाद वो कहता है कि मैं आपके बारे में लोगों को बताना चाहता हूँ, तो उल्टा रॉकी खुद उसे पेन और पेपर देता है और उसके बाद उसे अपने K.G.F का पूरा दौरा करवाता है, हर एक छोटी से छोटी बात उसे बताता है। मगर इतने टाइम तक उसके साथ रहने के बाद आनंद इंगल की को ये बात पता चलती है कि रॉकी एक क्रिमिनल होने के साथ साथ एक अच्छा इंसान भी है, जिसने अगर गोल्ड की इलीगल स्मगलिंग की है तो साथ ही कई सारे लोगों को जीने का सहारा भी दिया है, जिससे आज उनके घर में चूल्हे जल रहे हैं।
मीनवाइल हम देख पाते हैं कि राघवन को रॉकी के खिलाफ कई सारे सबूत और इलीगल स्मगलिंग की कुछ डिटेल्स मिल जाती हैं, जिसे जाकर वो रमिका सेन तक पहुंचाता है। अब रमिका सेन उसे अरेस्ट करवाने के लिए अपनी पूरी फोर्स उस तक भेज देती है, मगर जब रॉकी को इसकी खबर मिलती है तो वो उल्टा खुद ही उसके पास पहुंच जाता है और अपने खिलाफ सारे सबूत उन्हें दे देता है। मगर इसके बावजूद भी वहां पर खड़े होते हुए भी उसे कोई अरेस्ट नहीं कर पाता, क्योंकि रॉकी ने अपने ब्लैक मनी को इस तरीके से मैनेज किया था कि वहां के काफ़ी सारे पार्टी मेंबर्स को भी वो पैसा जाता था और अगर वो गिरफ्तार हुआ इसका मतलब वो पार्टी मेंबर्स भी गिरफ्तार होते। इसी वजह से कोई भी उसका बाल तक बांका नहीं कर पाता। मगर ये सब कुछ देखकर तो रमिका सेन का गुस्सा सातवें आसमान पर पहुंच जाता है और अब उसे पकड़ने की तलब उनके मन में और पहले से ज्यादा बढ़ जाती है, जिसके बाद रॉकी अपने सबसे बड़े प्लान को अंजाम देता है। वो K.G.F से निकला सोना बेचना ही बंद कर देता है, जिससे कि पूरे देश के अंदर मंदी शुरू हो जाती है। वहीं वो सारा सोना माइनिंग करके सिर्फ और सिर्फ खुद के पास ही रखने लगता है। अब देखा जाए तो ब्लैक मार्केट में हर जगह हड़कंप मचा था, हर कोई बस रॉकी के खिलाफ हो चुका था। मगर ये सब कुछ वो पीएम के पकड़े जाने के डर से नहीं कर रहा था, बल्कि इसके पीछे कोई और रीजन था। तो वहां पर उसके करीबी लोग आकर उससे पूछते हैं कि रॉकी आखिर ये सब करने के पीछे रीजन क्या है। तो रॉकी बताता है कि उसका बाप एक शराबी था जिसने उसकी माँ का कभी ख्याल ही नहीं रखा। उसे कोई तकलीफ थी या कोई चीज की जरूरत थी तभी भी वो उसके पास नहीं था। इसी वजह से उसकी माँ अपने पति से अलग हो गई और उसने अपनी जिंदगी बहुत मेहनत करते हुए गुजर बसर करी और कम उम्र में इतनी सारी तकलीफें झेलने की वजह से उसकी माँ कम उम्र में ही चल बसी। मगर मरने से पहले उसने अपने बेटे से वादा लिया था कि वो इस दुनिया का सबसे अमीर आदमी बनेगा और गरीबों की मदद करेगा। इसलिए रॉकी इस पूरे देश का सोना जमा कर रहा था। अब क्योंकि जीते जीते उसके पिता ने उसकी माँ का कभी ध्यान नहीं रखा, इसलिए उसने अपनी माँ के कॉफिन और साथ ही अपने बाप को ही K.G.F बुलवा दिया और उसे काम दिया कि इस पर जमी धूल को तुझे हटाते रहना होगा। जो चाहिए वो मिलेगा, दारू पैसा सब कुछ मिलेगा, मगर इस पर कभी धूल नहीं होनी चाहिए। इसकी हर बार सफाई रखनी और इस पर फूल होने चाहिए। वहीं दूसरी तरफ अधीरा अपनी इतनी बड़ी हार से काफी ज्यादा गुस्सा था और वो काफी समय से K.G.F में अगेन घुसने और रॉकी को जान से मारने की प्लानिंग कर रहा था। मगर प्रॉब्लमेटिक बात यह थी कि K.G.F में जाने के सारे रास्ते रॉकी की तरफ से बंद कर दिए गए थे। तो अब अधीरा जाता तो कहाँ से जाता, इसलिए उसने अपने सारे आदमियों को एक और छुपी माइन के बारे में ढूंढने में लगा दिया था ताकि वो अंदर तक पहुंच सके। तभी वहां पर एंड्रयूज पहुंचता है और अगेन उसकी मदद करता है एक ऐसी सुरंग तक जाने के लिए जो कि सीधा K.G.F के आउटपोस्ट थ्री पर खुलती थी। जिसके बाद तो अधीरा अपनी पूरी टीम के साथ उस सुरंग को खुदवाने में लग जाता है। वेल, सोने के इतने बड़े बिजनेस को रोक देने की वजह से इनायत खलील भी काफी ज्यादा नाराज था, इसलिए वो अपने काफी सारे सैनिक अधीरा के पास भेज देता है ताकि वो रॉकी को उसके रास्ते से हटा दे। वहीं पर सीन शिफ्ट होता है रॉकी की तरफ, जो कि इस वक्त अपने मील में आया होता है अपने काम को चेक करने के लिए। तभी अचानक रीना वहां पर आती है और कहती है कि आज मुझे कुछ अच्छा नहीं लग रहा, आप प्लीज घर चलिए। वेल, यहाँ पर वो ये बताना चाहती थी कि वो प्रेग्नेंट है और वो रॉकी के बच्चे की माँ बनने वाली है। मगर उसी वक्त वहां पर अधीरा अपने लोगों के साथ पहुंच जाता है और देखते ही देखते वहां पर एक बैटलफील्ड बन जाता है। हर कोई जंग पर उतारू था। अधीरा के लोग रॉकी के लोगों को जान से मार रहे थे तो कई बार रॉकी के लोग उन पर गोलियां बरसा रहे थे। इसी बीच एंड्रयूज भी वहां पर पहुंच जाता है और अपने लोगों के साथ वहां के गार्ड्स को गोलियां मार देता है, जिसके बाद बारी थी कहानी के मेन विलन के आने की, यानी कि अधीरा, जिसके पास थी एक स्पेशल स्नाइपर और उसका निशाना था रॉकी। मगर अपने प्यार को ना कुर्बान होता देख रीना बीच में कूद पड़ती है और वो गोली उसे लग जाती है। ये देखकर तो मानो रॉकी के पैरों तले जमीन खिसक जाती है। वो कुछ सोच समझ नहीं पाता कि ये सब कुछ क्या हो गया। और अब तो तूफान आने वाला था, जिसके बाद अधीरा और रॉकी के बीच में एक बहुत ही शानदार फाइट हमें दिखाई जाती है। वेल, पंद्रह मिनट से ऊपर चलने वाली फाइट को मैं ज्यादा एक्सप्लेन तो नहीं करूंगा क्योंकि ये फाइट मैं चाहता हूं कि आप लोग खुद मूवी में देखकर एंजॉय करें। वेल, अभी तक 90% से ज्यादा लोगों ने ये मूवी देख ली होगी, तो कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताइएगा कि ये फाइट आप लोगों को कैसी लगी। हालांकि फाइनल कंक्लूजन ये निकलता है कि रॉकी अधीरा को जान से मार डालता है, मगर इस वक्त भी रॉकी के मन में ये सवाल था कि आखिर वो लोग K.G.F तक आए कैसे, और फिर उसे क्लिक होता है कि आखिर इन सब के पीछे किसका हाथ हो सकता है, जिसके बाद वो सीधा पहुंचता है पार्लियामेंट, पूरी तरीके से खून में सना हुआ, हाथ में बंदूक लेकर, और उसकी नजरों के सामने थी रमीका सेन, और वो बंदूक उठाता है और गोलियां मार देता है, मगर रमीका सेन को नहीं बल्कि गुरु पांड्यन को, क्योंकि इन सब के पीछे गुरु पांड्यन ही था। उसी ने ही एंड्रयूज को बोलकर सबसे पहले उस सुरंग का पता अधीरा तक पहुंचवाया। यहाँ तक कि जब सूर्यवर्धन की तबीयत खराब थी तो गुरु पांड्यन ने ही उसे मौत का रास्ता दिखाया और गरुड़ा को नया गोल्ड किंग बना दिया। और फिर जब गरुड़ा के सामने उसकी नहीं चली तो रॉकी को भी उसी ने ही ढूंढा और फिर जान पूछकर खुद की सरकार खुद से गिरवा कर रमिका सेन को नया पीएम बनवा दिया ताकि वो रॉकी को खत्म कर दे। ये सब कुछ देखकर रमिका सेन काफी दंग रह जाती है, क्योंकि उसके सामने ही रॉकी ने गुरु पांड्यन को भून कर रख दिया था। हालांकि पहले तो वो सिर्फ और सिर्फ रॉकी को पकड़ना ही चाहती थी, मगर इस कांड के बाद तो उसने ये डिसाइड कर लिया था कि वो रॉकी को कड़ी से कड़ी सजा देगी और फिर उसके खिलाफ एक डेथ वारंट साइन हो जाता है, जो कि हमने चैप्टर वन की स्टार्टिंग में देखा था। वेल, रॉकी को ये बात पता थी कि एक ना एक दिन ऐसी नौबत जरूर आएगी, इसलिए उसने पहले से ही अपने यहाँ पर काम करने वाले करीब बीस हजार से ज्यादा लोगों को एक ऐसे प्लेस पर शिफ्ट कर दिया है जहाँ पर उसने पहले से ही एक नया शहर बनाकर रखा था। और जब इंडियन आर्मी K.G.F में एंटर करने लगती है तब वहां पर रहने वाले सभी लोग K.G.F से निकलकर उस नए शहर में जाकर बसना शुरू कर देते हैं। और जब आर्मी वाले K.G.F में तलाशी लेना शुरू करते हैं तो ना तो उन्हें रॉकी मिलता है और ना ही वहां पर मौजूद सोना, क्योंकि उनके वहां पर पहुंचने से पहले ही चालाक रॉकी K.G.F का सारा सोना एक शिप में लेकर इंडियन ओशन की ओर निकल चुका था। रॉकी अपना सारा सोना गवर्नमेंट के हाथों नहीं लगने देना चाहता था, इसलिए वो उस पूरे सोने को बड़े-बड़े कंटेनर्स में डालकर एक शिप में भरी बरसात में बस आगे जा रहा था। और उसकी माँ से उसने एक वादा किया था कि वो दुनिया का सारा सोना उसे ला कर देगा, इसलिए वो वहीं पर खड़ा खड़ा एक बाटली पूरी पीकर इंडियन नेवी को कॉल कर देता है कि वो सारा सोना पानी में डुबाने जा रहा है। अब कहीं वो उस सोने को पानी में गिरा ना दे, इसलिए सारी फोर्स उसे पकड़ने के लिए पहुंचती है। मगर रमीका सेन को इस वक्त तक सिर्फ और सिर्फ नाकामी ही हाथ लगी थी, इसलिए वो उस शिप पर बॉम्ब गिराने के ऑर्डर्स पास कर देती है। जहां एक तरफ तो पूरा K.G.F तबाह हो जाता है और वहीं दूसरी मिसाइल आकर रॉकी के शिप पर गिरती है और सारा सोना प्लस रॉकी इंडियन ओशन के बीच गिर जाता है और उस समुद्र में सब कुछ डूब जाने के बाद में सब कुछ खत्म हो चुका था। फिर रॉकी की मौत के बाद में आनंद एंगल की उसकी लाइफ पर एक किताब लिखने के बारे में सोचता है जो कि थी एल्डोराडो। मगर क्योंकि रमीका सेन ने ये ऑर्डर्स पास कर दिए थे कि इतिहास में कभी भी रॉकी का नाम नहीं लिया जाएगा, इसलिए जब बाद में आनंद एंगल की कि ये एल्डोराडो बुक पब्लिश होती है तो गवर्नमेंट उसकी सारी कॉपीज को जलवा देती है और इसी के साथ ये मूवी यहीं पर खत्म होती है। अब यहाँ पर इस मूवी से रिलेटेड दो एंड क्रेडिट सीन है, एक तो है मिड क्रेडिट और एक है पोस्ट क्रेडिट, जिसके मिड क्रेडिट सीन में हम ये देख पाते हैं कि इस पूरे हादसे के जस्ट तीन महीने पहले यूएस का एक एजेंट आकर रमिका सेन से मिलता है और एक फाइल देकर बताता है कि रॉकी ने 1978 से लेकर 1981 तक यूएस और साथ ही 16 अलग देशों में बहुत ज्यादा क्राइम्स किए हैं, जहां पर रमिका सेन उस फाइल को उठाकर उसे पढ़ना स्टार्ट करती है जिसमें लिखा गया था रॉकी के द्वारा किए गए दूसरे देश में क्राइम्स के बारे में। फिर आता है इस मूवी का पोस्ट क्रेडिट सीन, जहां पर हम देखते हैं कि प्रेजेंट टाइम 2018 में उस चाय वाले भाई को आनंद एंगलकी के द्वारा लिखा गया चैप्टर थ्री मिल जाता है। इसका मतलब यह है कि रॉकी की कहानी अभी तक पूरी नहीं हुई है, ऐसे भी कई सारे राज है जो कि हमारे सामने खुलना बाकी हैं। और इसी तगड़े सस्पेंस के साथ में ये शानदार मूवी यहीं पर खत्म होती है। सो गाइज, आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज मुझे लाइक और कमेंट करके जरूर बताइएगा। और मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ कि इस मूवी के क्रिएटर्स इस मूवी को ज्यादा दिन तक टिकने के लिए नहीं छोड़ेंगे, तो इसे मैं अपने दूसरे चैनल्स पर भी अपलोड कर दूंगा। तो अगर यहाँ से मूवी उड़ जाती है तो उन चैनल्स पर जाकर इसे देखना बिल्कुल मत भूलिएगा। और साथ ही मेरे दो चैनल्स जिनका नाम है बॉलीवुड मूवी एक्सप्लेनर और साथ ही फ्रेंचाइजी एक्सप्लेनर, वो दोनों करीब चालीस हजार सब्सक्राइबर्स पर हैं। और मैं जानता हूं कि इस मूवी पर मेरे साठ हजार से तो ज्यादा व्यूज आने ही वाले हैं, तो उन साठ हजार लोगों से मेरी दिली ख्वाहिश या फिर कह सकते हैं कि एक हम्बल रिक्वेस्ट है कि प्लीज उन दोनों ही चैनल्स को एक लाख सब्सक्राइबर्स तक पहुंचा दीजिए, ताकि मेरे मेन एम यानी कि मुझे Guinness world of book record तक पहुंचने में और ज्यादा आसानी हो जाए। सो तब तक के लिए keep watching and stay safe. मिलते हैं अगले वीडियो में।